Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, ये 8 अक्टूबर को इलेक्ट्रीशियन का पेपर हुआ है, तो वही पेपर मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। तो ज़रूर आपकी कल की दिन एग्ज़ाम है तो ज़रूर आप इसको देख के जाइए, इसमें से आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट मिल सकता है। तो मैं आपको फटाफट इसके अंदर क्वेश्चन पढ़ते जाऊँगा और आंसर बताते जाऊँगा। पहला क्वेश्चन, इस सुरक्षा चिन्ह का नाम क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए, चेतावनी चिन्ह। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, निम्न में से भौतिक हानि क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, कंपन। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, विद्युतीय उपकरणों पर आग बुझाने के लिए किस प्रकार के अग्निशामक का उपयोग किया जाता है? इसका right answer option A, carbon dioxide प्रकार। Next question, question number 4, BIS का पूर्ण रूप है? इसका right answer option B, bureau of Indian standard. Question number 5, PPE का नाम क्या है? ये जो डायग्राम दिया है इसका नाम क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, हाथ screen. Next question, question number 6, इस औजार का क्या उपयोग है? ये डायग्राम दिया गया इसका उपयोग क्या है? क्वेश्चन नंबर 6, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, लकड़ी से कील निकालना। Next question, question number 7, insulation प्रतिरोध की इकाई है? तो इसका right answer option D, mega ohm. Question number 8, विद्युतीय वाहन बल ईएमएफ ज्ञात करने हेतु किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? तो इसका right answer option B, EMF is equal to विभवांतर plus voltage drop. Next question, question number 9, अर्धचालक पदार्थ कौन सा है? तो इसका right answer option D, germanium. Next question, question number 10, hundred W oblique दो टू फिफ्टी वी से रेटेड वोल्ट के नर्म प्रतिरोध का मान क्या होगा? तो इसका right answer option D, six twenty five point zero zero ohm. Next question, question number 11, कौन सा नियम कहता है कि बंद विद्युतीय परिपथ में लगाया गया वोल्टेज वोल्टेज ड्रॉप के योग के बराबर होता है? 11, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी।
Next question, question number twelve, प्रतिरोध का क्या नाम है? ये डायग्राम का क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, तार बंधे हुए प्रतिरोध। Next question, question number thirteen, किस पदार्थ में ऋणात्मक तापमान गुणांक का गुण होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, अभ्रम अभ्रक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ओम के नियम से संबंधित विद्युतीय राशियां कौन सी है? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, धारा, वोल्टेज और प्रतिरोध। Next question, question number fifteen, विद्युतीय मात्रा का सूत्र क्यू क्या है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, धारा मल्टीप्लाई समय। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बैटरी की ध्रुवता जांचने के लिए किस प्रकार का मीटर प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर ऑप्शन बी, चल कुंडली volt meter. Next question, question number seventeen, विशिष्ट प्रतिरोध की ऐसा इकाई क्या है? इसका right answer option C, ohm meter. Question number eighteen, DC परिपथ में शक्ति की गणना करने का क्या सूत्र है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, धारा गुना वोल्टेज। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, स्टैंडर्ड वायर गेज से तार का आकार मापने की रेंज क्या है? तो इसका right answer option D, zero thirty six. Question number twenty, इस तार जोड़ का क्या नाम है? चित्र गया, इसका नाम क्या है? तो इसका right answer option B, knotted tape जोड़। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, शिरोपरी लाइन में चालक की लंबाई बढ़ाने हेतु किस प्रकार के जोड़ उपयोग किए जाते हैं? तो इसका right answer option D, Western Union जोड़। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इस जोड़ का क्या नाम है? जो दिखाया गया डायग्राम, इसका नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, मेरिट जोड़। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, इस औजार का क्या नाम है? इसका right answer option B, wire stripper. Question number twenty four, गुथे हुए चालक का ठोस चालक की तुलना में क्या लाभ है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, अधिक चलित चलीला अधिक चलिता। ट्वेंटी फाइव, सोल्डरिंग विधि का क्या नाम है?
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी ज्वाला के साथ soldering. Question number twenty six, A W G का विस्तार क्या है? इसका right answer option A American wire gauge. Next question, question twenty seven, धारिता की इकाई क्या है? इसका right answer option C farad. Twenty eight, चुंबकीय वाहक बल एम एम एफ की क्या इकाई है? इसका right answer option C ampere turn. Twenty nine, कौन सा पदार्थ अचुंबकीय पदार्थ है? ऑप्शन इसका right answer option B copper. Next question, question number thirty, यदि विद्युतीय आवेश Q है और वोल्टेज V है तो धारिता C की सही अभिव्यक्ति क्या है? तो इसका right answer option A C is equal to Q upon V. Question number thirty one, flux घनत्व हमेशा चुंबकीय बल से पीछे रहता है जिसको परिभाषित करता है। थर्टी वन, इसका right answer option A hysteresis. Next question, question number thirty two, flux घनत्व की ऐसा इकाई क्या है? इसका right answer option A tesla. Next question, question number thirty three, किस प्रकार का संधारित्र अंतरिक्ष इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए उपयोग किया जाता है? इसका right answer option D electrolytic tantalum प्रकार। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, चुंबकीकरण की किस विधि का उपयोग वाणिज्यिक उद्देश्य हेतु स्थायी चुंबक बनाने के लिए किया जाता है? थर्टी फोर, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए प्रेरण विधि। Next question, question number thirty five, संधारित्र में डाई इलेक्ट्रिक इंसुलेटर का कार्य क्या है? थर्टी फाइव, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी प्लेटों के बीच किसी भी धारा प्रवाह को रोकता है। Next question, question number thirty six, three phase reactive power को निकालने के लिए क्या सूत्र है? यदि लाइन वोल्टेज वी वन और लाइन करंट एल है तो इसका राइट आंसर है option D P R is equal to root three, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, दो सौ चालीस वोल्ट आर एम एस के लिए वोल्टेज का अधिकतम मान क्या है?
इसका right answer option C 339.5 V. Next question, question number 38, एकल फेस एसी परिपथ में फेस विस्थापन कितना होता है? इसका right answer option A 90 degree. Next question, question number 39, AC परिपथ में कम शक्ति गुणांक पीएफ को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी संधारित्रों को समानांतर में जोड़कर। Next question, question number 40, delta से जुड़े सिस्टम में लाइन करंट और फेज करंट के बीच क्या संबंध है? इसका right answer option C. Question number 41, sinusoidal AC के लिए फॉर्म फैक्टर के एफ क्या है? इसका right answer option B 1.11। 42, three phase system में यदि फेज वोल्टेज 240 वोल्ट हो तो लाइन वोल्टेज क्या होगा? इसका right answer option C 415 volt. Next question, question number 43, three phase AC परिपथ में फेज विस्थापन कितना होता है? 43, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी 120 degree. Next question, question number 44, इस रेती का क्या नाम है? इसका right answer option A wood rasp रेती। Next question, question number 45, mortise छेनी का क्या उपयोग है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी लकड़ी में आयताकार छेद करना। Next question, question number 46, किस प्रकार की कोल्ड छेनी का उपयोग किनारों पर पदार्थों को वर्गाकार करने हेतु किया जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हीरा पॉइंट छेनी। 47, इस औजार का क्या नाम है? तो इसका right answer option A jenny caliper. Question number 48, firm छेनी का क्या उपयोग है? फर्मर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सामान्य छेनीकरण कार्य। Next question, question number 49, इस हथौड़े का क्या नाम है? तो इसका right answer option A claw hammer. Next question, question number 50, sheet metal कार्य के लिए उपयोग होने वाले स्टेज का क्या नाम है? इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए पेपर है, तो आप अपने दोस्तों में भी ये पेपर शेयर करिए, क्योंकि आपके पास एक ही दिन है, ये वाला दिन कल एग्ज़ाम है, तो कुछ बेनिफिट मिल जाए ऐसे ही वीडियो के माध्यम से। यही मेरा पर्पस है कि जितने भी स्टूडेंट हैं इलेक्ट्रीशियन वाले वो पास हो जाए अच्छे नंबर से। Thank you so much.